अगर आप केरल में रहते हैं और खुद को सुरक्षित नहीं महसूस करते तो पुलिस महकमा आपको खाकी वर्दीधारी जवान और विशेशक गे कुत्ते मुहाया कराने को तयार है यह सुविधा पहले से थी लेकिन अब महकमे में नई दरें लागू की गई है जाहिर सी बात है निजी सुरक्षा के लिए अब जादा खर्च करना पड़ेगा एक जवान के लिए पहले रोजाना के 3,035 रुपे खर्च करने पड़ते थे नई दर में 10 फीजदी का इजाफा हुआ है केरल पुलिस के जवानों और ट्रेंट कुत्तों के अलावा आप अपनी सुरक्षा को और खास बना सकते हैं मांगने पर पुलिस का जवान वाइरलेस सेट के साथ पहुँचेगा जितनी जादा सुबधा लेंगे जेब उतनी ही जादा दीली करनी पड़ेगी केरल सरकार का मानना है कि फिल्म प्रोडक्षन यूनिट से जुड़े लोग और नामी गिरामी हस्तियां इसका उप्योग कर सकती है सभी को सुरक्षा मिलेगी कॉपरेट प्रोग्राम्स के दौरान खास लोगों की आवा जाही में कोई परिशानी नहीं होगी ये सेवा हमारे लिए उप्योगी साबित होगी लेकिन कुछ बाते खटक रही है पुलिस के एक कुट्टे के लेक रोजाना के हिसाब से 7,280 रुपए चुकाने होंगे एक सिविल सेवक को मिलने वाले पैसों की तुलना में ये काफी जादा है केरल सरकार के मंत्री और पुलिस विभाग के अधिकारी इस पर कुछ बोलने को तयार नहीं है सूत्र बता रहे है कि राज की माली हालत को सुधारने का ये हदम है लेकिन केरल में अपरात का ग्राफ भी तेजी से बढ़ रहा है ऐसे में वाइलेस सेट और दूसरे उपकरण किराई पर देने से सुरक्षा सम्मंधित चिंताएं भी है प्रतिभारामन की रिपोर्ट NGTV इंडिया के लिए